उत्तर परदेश के मुरादाबाद के ठाना गल्ष हीच शेत्र में सुभे नो बजी दो महिला एक चूड़ी कारोबारी मकान के निचले तल पर बनी दुकान पर पहले ग्राख बन कर पहुंची उसके बाद एक महिला बाहर उठकर आई और अपने तीन अन्य साथियों को बुला लाई महिला के पुरुष साथियों ने अंदर आते ही कारोबारी के उपर हतियार तान कर उसे जबरन दुकान के उपर बने मकान में ले गए वहाँ कारोबारी के घर की तलाशी लेने पर उससे सतर हजार उपे की लूट कर धमकी देते हुए फरार हो गए घटना की सूचना मिलते ही थाना गल शहीद पुलिस के साथ साथ ही स्सपी मुरादाबाद अमित पाठत भी मोके पर पहुँच गए स्सपी ने अधिनस्द पुलिस कर्मियों को जल से जल पदा लगा कर बदमाशों की गिरफतारी के निर्देश दिये हैं जर्माल को दम में से निकाल के ला रहा था तो दो आजमिया मोटर थाइक लगा एक लंबा साथ एक लगा और इंगनाठी से खाच कर आए वह खड़े हो गया जर्माल उठाने गए और अंधर भाय गए मेर उपर रिवर्वर रग्दिया हो मोने प्रिया में अधिन रिवर्वर मेरे उपर रग्दिया आए बोले, मैंने तुझे मार देंगा। ताले किल्कुल भी शौर में आए। मुझे बांदली कुछिस करें, मैंने बहुत गरा। मेरा जित्तबिया सब ले जाओ, मुझे मारूँ हूँ, मेरे चोट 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 बच्च में। मुझे मेरे जोकान में अंदर से भी अंदर कुछिना है। उद रासिते में जोपर लेगा है, जोपर ले जाओगा। मैंने परसे जगा है, जो इसमें तराम में पर्चेह ने जेदे। वो परबार किनो रेवालवर ताने वे और इक राद देवर्ला दे। जोपर आप जोब जोपर लेकर भादुनीजर को शविदा देवर्ला को शविदा या कार्या है। कि आफ लेगा है और हमें कमरे में अधेगा है, इसको ख़बर करी, यह वो करा। कि यह जागार शोर में गुली मार तेंगा इंपर जाने के बात देअ करीब 5-7。 पीचान पर ब 아닌 ररी लगवक। पुलिस को प्ली सहाव कि ल गष्पा रुपा ze प्टित्ने की चॉड़ी उगी हैं? कितने की टखेती हुए लगवाग मुईयों साट साट सातर हजार रुक जी किस तरफ टाइम की गठना है यह लगवाग तावन नौ तान नौ की आसपार जी जी सर्थ ठाना गल्चे इतने अधी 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 क्या पूरा मामना है थाना गल्चे छेपरें पर दाज शुच अधी तक जोसके जोरा बताया गया है लगवाग साट जार रुके के रखम उसके आसर रुकी गई है दो बाइक सवार लोग थे और उसके बाद एक ड़की ओर आया इन लोगने मिलके इस गठना को कारीथ किया हमने अपनी SOG टीम को और चार्टी में कठे तरके इस गठना मे सब्सक्राइब बतन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाएं